कोशन है हमारा कि relation between velocity and displacement of particle is 4v square is equal to 25 minus x square then find the time period of oscillation right तो 4v square is equal to कितना given at 25 minus x square right तो v square कितना हो जाएगा 1 by 4 25 minus x square मेरे दिमाग में क्या है यह पार्टिकल क्या कर रहा है तो मेरे को displacement के साथ variation पता है नो omega a square minus x square आता है यहां से मैं omega find out कर लूँगा अगर में equate कर दिया इस equation को given equation के साथ तो अमेगा मिल जाएगा न हमें तो आ रहे समझ में यह 25 minus x square राइट यह 5 का square है यहां से omega कितना आता है मारा 1 by 2 अगर मैं इस equation को compare करता हूँ इस equation के साथ तो आएगा ना बिलकुफे तो time period कितना होगा तू पाई या पान omega को पूर पाई है कितना हो जाएगा फॉर पाई है तो फॉर पाई सेकेंड हो जाएगा अंसर इसका हाँ सब्सक्राइब आया समझ में आपको हाँ कोई डाउट इसमें आपको लेस ओके एक समस्क्राइब कर दो